ना अवन न कूकर न कोई परिसाने भगोने में बेग करेंगे नान कटाई तो बहुत ही सरल तरीके से यह हमारे खस्ते दार जो है कि नान कटाई बनकर दयार होती है तो चलिए हम इस रेष्पी को सुरू करते हैं बनाना आप गणार कर तो हम अगड़ सकते हैं. पेच़ने के सहगता से हम अभ्मसे स्थोड़ा सा मैयश depth है आपको क्या करना है था मैंने 8 City तो चीनी उस्तोर बिशाने कंप्षे भा यहां मेरे हम 1512 मेस कर लेना है तो बसштी वांद आपको और कुछ भी नहीँ करना है तरह के आपको बिकसर लेला हैं और बस इस तरह से हमें इसे जो है की चीत हो और वस अब यह ची तरह से हमें इसे भीतना है तो एक हाम जो है ना कि आप चम्मा से भी कर सकते हों तो मेरे पास बेखसर है इससे मैं कर देगें पूरा सूबधा शुबधा आप करिए लग तो आपके हाथों के एक सो साइज भी हो जाएगी आपको थोड़ा का जुभी मेहनत आपको है इसे लगी तो आपको इस तरह से जो लफी होता जाएगा पहले काईसा था अब काफी चेंज हो चुका है जैसे जैसे आप इसे फिट के जाओगे न तो ए बिल्कुल टेक्चर का बनता जाएगा पहले कैसा था अजिट ने तो अब इसे चेक भी कर सकते हो कि हमें पैसा चाहिए तो मैं आपको बताती हूं इसे चेक करकर कि प्रीश ना आपको इसे चेक कैसे करना है तो बस मैंने इस का तोर понять से पाने ले लिया है और इसके बाद गीह को बनाया है चैनी और गीह को भी बनायां है अब हमने बनाया है पैटर इसके अदर से लाल दे On तो इसे हमाँ साइड में रखते हैं, इसमें जो भी इंग्रिनियस डालने वाले हैं, इसमें सारी जो है ड्राइ इंग्रिनियस हमें डाल लिया है, तो यहां मैंने मैदा लिया है, मैदा मैंने 200 ग्राम लिया है, आप इसे गिम हों की याटे में जो है भी बना सकते हैं, लेकिन तो यू रिजल्ट आपको मैदे में मिलेगा और गेम के याटे में नहीं मिलेगा तो इसलिए मैं यहाँ मैदे बाइस्तेमाल कर गई हो तो मैंने यहाँ 200 ग्राम मैदा लिया हुआ था तो मैने यहाँ 100 ग्राम मैं सुजी ले दी हूँ तीज भारिक वाली है, अगर आपने सूस्ई भारिक वाली में हो, तो आप से प्रेंश मिख्यक्न कर सकती है तो साधी इंगिरिणगों को छान करके लेना है, इस तरह से नहीं लेना है तो यहाँ मैंने बे को लिया है, बे का हैं कि 100 गराम है और क्या करना है आपको जो है कि मैदे के पेच्छा ए दोनु चीजों को थोड़ा थोड़ा कम करके ही लेना है आप ज्यादा मत लेना कमी करके लेना इसको भी मैं छान लेती हूं जो भी इसमें लामस और बुटुलियां है सारे में पल लिआएंगे तो यहां मैं ले रही हूं इलाइची पाउडर मेरे पाथ जो इलाइची थी तो तिंचा इलाइची को मैंने कूट करके इसका पाउडर बना लिया इसका फ्लेवर भी इसके अंदर बहुत अच्छा लगेगा अब इसके अंदर जाएगा बेकिंग पाउडर तो आपको दीक र जो हमें दब्बे वाले आपि उच किई देगा ऐसे खोली वाला मत उच कीजेगा तो जितना मैंने बेकिंग पाउडर लिया है उतना ही मैंने बेकिंग सोडा दिया है इन दोनों को हम ढाल देंगे और यहां मैंने एक दल थूड़ा सा मैंने यहां नमक लिया है जैसे जाटकी नापते लाता हैं तो आक चुटकी हो गया दो चुटकी हो गया यह ज़्यास हमें नमक कंड़ करें पर हाथ तो बहुत ज्यादा मीठा कर दोक्टा हमें भानाय उरव संबसे खांने मेए को सबढ़ी थेरिन आप से आपध्से प् deb incarn शाल लेते हैं तो इस चमच की हिल्प से हमें इसे मिक्स करना है वैसे अब मैं हाथ ही लगाने वाली हूँ मैं इसे हाथ जो ही इसे अच्छे से मिक्स कर पाऊंगे तो इस तरह से अब पहले इसे बहुत ही अच्छे से हमें इस तरह से हलकी हाथ से मिक्स करना है इस पर पूरा जूर नहीं लगा देना है तो यह देखिए जैसे जैसे मैं इसे मिक्स करती जा रहे हूं यह अच्छे से हमारे डो बनकर के तयार हो रहे हैं आपको इसमें पानी और दूद को भी इसमें डालने की जरूत नहीं है आप इसमें पानी और दूद मत डालना तो ये देखिए हमारे जैसे जैसे हम इसे मिक्स करते जा रहे हैं ये हमारा डो जो है बनता जा रहा है जैअँ जो है कि आपको हातों से यहाथ से बहुत जादा आपको इस से जोल भी नहीं डेना है बिल्कुल हलकों हातों से उसे जो घ movements हाथ से आपको बैटर को और सौरि vehicle हां बहुत ही हलकी हाँ से आपको गूथना है तो अब देखिए हमारा डो जो है लग करके देखिए बहुत ही बढ़ियां से लग भी चुका है तो इसे हम जो है कि थोड़ी देर तक दस मिनट तक हम इसे फिलीजी में रखेंगे थोड़ा सा ये चील दो जाए तो जब तक डो हमारा रेश्ट ले रहा है तब तक हम प्लेट को ग्रीज कर लेते हैं क्योंकि मैं नान खटाई को प्लेट में बनाने वाली हूँ तो बस इसे चारो तरफ से हम हाथों से अच्छा से इसे इस तरह से लगा लेगे तो दस मिना ठोप गया है और ये डो भी हमारा रेश्ट ले लिया है तो अब हम क्या करेंगे इसमें से हम अगर आपको एक साइज का बनाना है तो आपको क्या करना है कि मैं बताती हूँ न कोई छोटा होगा न तो बड़ा होगा बिलकुल एक साइज की सारे हमारे जुए न अगर आपको एक साइज का बनाना है तो आप इस तरह का चमच ले लिजे और इसे नाप करके बनाएए इस तरह से आप नाप करके बनाओंगे तो सारे जो है कि एक साइज करके बन करके तयार होंगे इस तरह से एक साइज के सारे बिस्कित बना करके आप तयार कर सकते हो और बिल्कुल गिल गोल शेप में इस तरह से लेड्डू बनते हैं ना बिल्कुल आपको इस तरह से बनाना है अब इस तरह से हम बना लेते हैं और दूसरे वाले को भी हम उसी तरह से बनाएंगे तो यह देखिए पहले आपको इस तरह बना करके तारी को तयार कर लेना है तो मैंने जो है कि सारे बना लिए हैं करने वाले हैं इसे हम बेक करेंगे भगोने में तो मैंने या भगोने को जो यह गयस बती चड़ा दिया था और यह काफी अच्छी तरह से ही ट हो चुका हैं एक दि दιखिए मैं इसमें नमक डाल दिआ था तो तो बस हमें क्या करना है तो बस मैंने इस तरह की रिंग लेली है इसके अंदर हम इस रिंग को डाल देंगे थोड़ा सा उचाई इसकी जो है दू अंगुल को ची होनी चाहिए फिर इसकी बाद हम क्या करेंगे यह जो हमारी प्लेट है इसके अंदर हम प्लेट को डाल देंगे थोड़ा सा जो है कि आपको संभल करके डालना है क्योंकि भगोना भी गरम है तो हाँ चलने का डर रहेगा तो जब भी आप प्लेट में से बीक करने के लिए रखे तो थोड़ा-थोड़ा सा दूरियां बना करके रखे क्यूंकि जब एक खेल करके साइज में बढ़े होंगे तो आपस में सट जाएंगे तो इसलिए दूरी बना करके रखे अब मैंने प्लेट को अंडर गाल दिया है इसकी हम लेट लगा देंगे और गैस की फ्लेंथ हम एकदम मिड्यम लखेंगे और मिड्यम फ्लेंथे हम इसे बैग करेंगे कम से कम दरज से बंदरमिनट लग जाएंगे इसे बेख थूने में और 10-15 मिनिट के बाग मिलते हैं तो यह देखे 15 से 20 मिनट हो गए हैं और इसमें क्रेक्स आगे हैं तो यही इसकी पहचान है कि यह हमारे जो ही कि नान खटाई यह चिस से भी कुग चुके हैं तो अब हम क्या करेंगे इसे निकाल लेते हैं और दूसरी बाली प्लेट इसमें ट्रांसपर कर देते हैं तो यह देखे हमारी नान खटाई जो ने बन करके लिए है और एपहुत ही घस्ता बने हुई है और दिखने में भी बहुत ही सुंदर लग रही है और इसमें कि कितनी बढ़ियों से क्रेक्स आ शुके है तो यह यह देखे मैं इसे आपको शब करके दिखा रही हूँ कि आप एक बार इस तरह से नान खटाई ज़रूर बनाएगे, आप लोगों को पहुत पसंद आने वाले हैं तो इसे आप काफी लंबे दिन तक इस्टोर करके भी रख सकते हो, यह जल्दी खराब नहीं होने वाले हैं आप लंबे दिन तक किसी क्या रख पाओगे, किसी के घर नहीं रह पाएगे, तुरंत बनती है, और बनने के बाद तुरंत ही लोगों लूट-लूट करके खाने रखते हैं मेरे घर तो यही होता है, मैं सुबह ही बनाई, लेकिन जैसे लगा के लूट मच गई तो यह देखे, हमारी साधी नानखटाई बहुत ही बढ़ियां से बनी हुई है, मैं आपको जो यह कि अंदर से इसे तोर करके दिखाती हूँ कि यह कि इतनी खसता है तो यह देखे, इसका करंज देखे, उपर से मैंने जो है न कि ड्राइपूर्स लगा दिया था, ड्राइपूर्स ऑप्शनल है, आप चाहिसे लगाओ या न लगाओ, फिर भी यह खाने में बहुत ही बढ़ियां लेगी तो यह देखे, कितना खसता है, एक दम, बस हलता सा ह आप में दबा रहे हूं, तो यह दूप जा रहे हैं, तो बहुत ही खसता बना हुआ है, आप इस तरह से इस जरूर जो है कि नानखटाई बनाएए और खाईए आप लोगों को बहुत पसंद आने वाले हैं, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजे, ज्यादा से ज्य केर कीजे, और मुझे सपोर्ट करने के लिए चैनल को सस्क्राइब करके बिल आइकन जरूर प्रेज कीजिए, जिससे हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिक्रिशन आपको मिलती रहे हैं, और कमेंट करके भी एकताईए, कि आपको हमारी रेस्पी नान खटाई वेली कैस नहीं लगी, तो फिर नहीं देस्पी के साथ हाजिर होते हैं, तब तक के लिए, बाई बाई, टेक केर,